साल की शुरुआत धमाकेदार होनी चाहिए, <laughs> धुआंधार होनी चाहिए।
दोस्तों Shahrukh Khan की फिल्म Pathaan के रिलीज होने से पहले जिस तरह से बायकॉट वाले पूरे जोश और जुनून के साथ फिल्म Pathaan का बायकॉट कर रहे थे, तो अब Pathaan के रिलीज होने के बाद जिस तरह से फिल्म ने अपने पहले पांच दिनों में बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्मेंस दिखाई है, बायकॉट वालों का पूरी तरह से घमंड चकनाचूर हो चुका है और अब आने वाले टाइम में बायकॉट वाले किसी भी फिल्म का बायकॉट नहीं करेंगे, क्योंकि अब Pathaan फिल्म देखने के लिए खुद बायकॉट वाले भी सिनेमाघरों तक पहुंच रहे हैं। दोस्तों Pathaan फिल्म ने आज सिनेमाघरों में पांच दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pathaan फिल्म के चार दिनों के ऑफिशियल Box Office Collection के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे आज अपने पांचवें दिन फिल्म कितनी कमाई कर रही है और पूरे पांच दिनों में फिल्म का टोटल कितना Box Office Collection हो चुका है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh Khan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों Pathaan फिल्म की जितनी तारीफें की जाए कम है। बॉलीवुड की अब तक की सबसे बेहतरीन फिल्मों में से एक शामिल हो चुकी है फिल्म Pathaan और Pathaan फिल्म ने जिस तरह से बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्मेंस दिखाई है वो वाकई काबिल तारीफ है। आने वाले टाइम में जब कोई फिल्म रिलीज होगी और Pathaan फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ेगी तो भैया उसको अभी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, शायद 50 साल तक भी लग जाए, क्योंकि Pathaan फिल्म ने इतने बड़े बड़े रिकॉर्ड बना दिए हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में फिल्म बनी थी और फिल्म में हमें जॉन अब्राहम, Shahrukh Khan और दीपिका पादुकोण अहम किरदारों में नजर आए और वहीं फिल्म का बजट लगभग ढाई सौ करोड़ रुपए का था। तो फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग आठ हज़ार स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म के Box Office Collection की, तो अपने पहले दिन फिल्म ने सत्तावन करोड़ रुपए का इंडिया से नेट Box Office Collection किया था। तो वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में पहले दिन का कलेक्शन रहा था एक सौ सात करोड़ रुपए का। दूसरे दिन फिल्म ने कमाए थे सत्तर करोड़ पचास लाख रुपए इंडिया से, तो पूरे वर्ल्ड में फिल्म का दूसरे दिन का कलेक्शन था एक सौ तेरह करोड़ रुपए का। और तीसरे दिन फिल्म ने कमाए थे इंडिया से उनतालीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए फ्राइडे को। और कुल मिला के पहले तीन दिनों का जो टोटल Box Office Collection था वो एक सौ छियासठ करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए इंडिया से हो चुका था। तो वहीं फिल्म का टोटल Worldwide Collection तीन सौ तेरह करोड़ रुपए हो चुका था अपने पहले तीन दिनों में। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं चौथे दिन की, तो आज आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिखाई है फिल्म Pathaan ने और 55 करोड़ रुपए का अपने चौथे दिन यानी कि सैटरडे को फिल्म ने कलेक्शन किया और फिल्म का टोटल Box Office Collection चार दिनों का दो सौ इक्कीस करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए इंडिया से हो चुका है। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में 400 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, 400 करोड़ का आंकड़ा सिर्फ चार दिनों में पार कर लिया है फिल्म Pathaan ने, जो कि अभी तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं पांचवें दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज की ऑक्यूपेंसी कमाल की है और फिल्म सिनेमाघरों में एक बार फिर से इतिहास रचने जा रही है, क्योंकि आज अपने पांचवें दिन फिल्म सत्तर करोड़ रुपए एक बार फिर से कमाने वाली है, जो कि अपने आप में एक इतिहास होगा। जहां दोस्तों, क्योंकि इससे पहले अपने सिंगल डे में फिल्म 70 करोड़ रुपए कमा चुकी है, अपने दूसरे दिन 70 करोड़ 50 लाख रुपए, और अब पांचवें दिन भी 70 करोड़ वाले नंबर हमें दिख रहे हैं। तो आज 70 करोड़ रुपए कमाकर फिल्म जो है वो लगभग 290 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर देगी। अपने पहले 5 दिनों में 290 करोड़ इंडिया से वाकई ऐतिहासिक मेगा ब्लॉकबस्टर हुई है Shahrukh Khan की फिल्म Pathaan. और वहीं अगर मैं बात करूं पूरे वर्ल्ड की, तो दोस्तों पूरे वर्ल्ड में ये फिल्म आज अपना लगभग 500 करोड़ पार कर लेगी, मतलब 500 करोड़ से ऊपर ही ऊपर जाने वाला है फिल्म का 5 दिनों का world wide box office collection. तो दोस्तों आपको कितनी पसंद आई ये फिल्म Pathaan, कमेंट में जरूर बताइएगा।